Below 37 किसको देना है? आठ साल से ऊपर के किसी भी बच्चे को, किसी भी एज के लोगों को इसको दिया जा सकता है। ये फीवर, इन्फेक्शन जो भी हो जाते हैं उसमें ये काम करता है। आपकी डोजेज़ किस तरीके से रहेंगी ये ध्यान देने वाली बात है। इसकी डोजेज़ पाँच दिन के लिए दी जाती हैं। पहले तीन दिन दिन में तीन बार, आगे के दो दिन दिन में दो बार। खाना खाने के बाद में ही इसे यूज़ करना है। छोटे बच्चे अगर कैप्सूल ना खा पाएँ तो उसको ओपन करके उसका पाउडर भी दिया जा सकता है। और क्या ध्यान देना है, ये जो डोजेज़ बताई गई हैं उससे ज़्यादा नहीं देनी है। उसके अलावा किसी भी पैरासीटामोल के साथ इसको कंबाइन करके नहीं देना है। और उसके बाद में अगर दो तीन दिन देने के बाद इस दवा को अगर आपका फीवर कम नहीं होता तो डॉक्टर को तुरंत दिखाना है। और एक सबसे बड़ी बात जो ध्यान रखने की है, इन दवाओं को किसी भी गर्म जगह पे, बहुत ज़्यादा गर्म जहाँ पर टेम्परेचर हो, जैसे गाड़ी है, अभी गाड़ी गर्म हो जाती है लेके जाते रास्ते में, तो वहाँ पर उनको नहीं रखना है साथ में। और ठंडे थोड़ा सा हल्का सा जो नॉर्मल टेम्परेचर होता है उस पर और डार्क प्लेस पे इसको रखना है। और इसके एक चीज़ और ध्यान रखनी है कि इसके कैप को हमेशा टाइट बंद करना है। जब भी यूज़ करें, हर यूज़ के बाद में कैप को टाइट बंद करके रखना है, क्योंकि तीन साल की इसकी एक्सपायरी है, एक बार में ख़त्म नहीं होता। तो इसको लंबे समय तक सही तरीके से यूज़ करने के लिए, ताकि अच्छा बेटर रिजल्ट आपको दे। इसके अलावा क्या आपको याद रखना है, इसमें चिरायता और कालमेघ जैसे ग्यारह हर्ब्स का यूज़ किया गया है। ये एक नेचुरल एक्टिव फार्मूला है जो कि आपके कफ, कोल्ड, फीवर सभी जगह पर काम करता है। नेचुरल तरीके से पसीना निकालने का काम करता है, आपकी बॉडी को ठंडा करता है, आपके दर्द को कम करता है। उसके अलावा इसमें जो हर्ब्स यूज़ की गई हैं वो आपकी इम्यूनिटी को भी बढ़ाने का काम करती हैं और जो आयुर्वेदिक ग्रंथाज में रिकमेंड की गई हैं वो सारी हर्ब्स इसके अंदर हैं। कालमेघ, गुरुचि, तुलसी, बिलवा, ऐसी ये सारी हर्ब्स इसको बनाती हैं, आपके लिवर को भी बहुत अच्छा रखती हैं, लिवर को भी प्रोटेक्ट करने का काम करती हैं। और एक सबसे बड़ी खास बात, अगर इसको यूज़ करना है तो आप डेली डिटॉक्स के साथ में यूज़ कीजिए तो बहुत अच्छा रिजल्ट आपको मिलेगा। तो ये है हमारा Below37, कम करे बदन की गर्मी बट नरमी से। थैंक यू दोस्तों।